Hello students, today we will study history which is chapter 18 India's contact with distant land. Um, in previous chapter we will know how the Mauryan Empire downfall है ना? ये तो आप लोगों को याद ही होगा। और मौर्यन एम्पायर के सबसे लास्ट एम्पेरियर जो थे, वो थे बृहदनाथ जिनको पुष्यमित्रा संगा ने मारा था और एक नए डायनेस्टी की शुरुआत हुई थी, जिस डायनेस्टी का नाम था संगा डायनेस्टी। जिसको सक्सेस किया था कानवा डायनेस्टी तक और इसमें कुछ अदर गुप्तास किंगडम भी इस्टेब्लिश हुए थे। तो बच्चों, अब हम ये जानेंगे कि जो किंगडम्स थे ये जो सारी किंगडम्स थी वो नॉर्थ वेस्ट नॉर्थ वेस्ट में हुई थी और हमारा देश इंडिया इनके साथ अपना कांटेक्ट ट्रेड को लेकर बनाया था। तो उसी से रिलेटेड ये हमारा chapter है, जो सुदूरवर्ती इलाकों के साथ, देशों के साथ जो हमारा भारत अपना कांटेक्ट बनाया उसी के ऊपर, ठीक है। तो इसमें सबसे पहला जो हम टॉपिक को देखेंगे वो है North West India and foreign invention. The in इसमें थे द इंडो ग्रीक्स, है ना। तो तो ये सबसे पहले फॉरेनर थे जो इंडिया के साथ ट्रेड के रूप में सामने आए थे। चूँकि the absence of strong ruler जो हमारे इंडिया के थे वो बहुत स्ट्रांग नहीं थे, तो नॉर्थ वेस्ट का जो एक बहुत लार्ज पार्ट जो था वो इंडो ग्रीक्स ने ऑक्यूपाई कर लिया था। और ये रीजन जो फैला हुआ था वो था वो था पंचाला से पाटलिपुत्र तक का। और इसके दो मोस्ट फेमस रूलर जो सामने आए थे वे थे मिनेंदर और मिलिंदा। अब ये ग्रीक्स जो थे इनके इन्फ्लुएंस को देखें तो इनके अंडर में एक स्कूल खुला था जिसको गंधारा स्कूल ऑफ आर्ट के नाम से जाना जाता है, जो एक कॉम्बिनेशन था इंडिया और ग्रीक एलिमेंट का। और यहाँ आप इसको एक पिक्चर के रूप में देख पा रहे हो, एक इमेज है जो एक स्टैचू है बुद्धा का, वो है ग्रीक स्टाइल में। दूसरा है द सकाज, तो इन्होंने रूल किया था फोर्थ सेंचुरी एडी में and <clears throat> they belonged to the nomad hordes of Central Asia. इसमें रुद्रा दमन जो थे वो मोस्ट फेमस सकाज रूलर थे। इन्होंने रूल्ड किया था over Sindh, Gujarat, Narmada valley, Malwa to western Deccan तक, और इन्होंने प्रमोट किया था संस्कृत लैंग्वेज को। नेक्स्ट है द नेक्स्ट जो है वो है द परा पराथन्स। तो इसमें जो इंडिया के ये जो पराथियंस थे वो इंडिया में ईरान से आए थे और they ruled over small portion of north western India. Gondophares इनके फेमस रूलर थे। इसके बाद आता है द कुशांस।
तो इस इन पार्थियंस को सक्सेड किया था कुषान्स ने who belong to the Yuezhi tribe है ना? ये यूची ट्राइब से बिलोंग करते थे जो चाइना के पास था। इनमें Kanishka was the most powerful ruler of Kushans dynasty. The Kushans empire in his time extend किया था इन्होंने एमपी के सांची से लेकर यूपी के वाराणसी यानी बनारस तक। ये जो कनिष्का थे वे एक वे एक बुद्धिस्ट थे और इन्होंने बिल्ड किया था बहुत सारे स्तूपों को, है ना, बहुत सारे स्तूपों को जिसमें हम यहाँ फेज टू फैक्ट में पढ़ेंगे। Kanishka started a new area called Saka era which is now used by the government of India, है ना, जो आज भी हमारा गवर्नमेंट ऑफ इंडिया इसको यूज़ करता है। उसके बाद कुषान्स के इन्फ्लुएंस को अगर हम देखते हैं तो इस समय में Maratha school of art flourished हुआ था, है ना। और इस टाइम में डिफरेंट कॉइन वगैरह पाए गए थे जो आप इस पिक्चर में देख पा रहे हो। अब हम देखते हैं new kingdom in south during the during new kingdom in south, है ना। तो अगर हम साउथ में जो डायनेस्टी वगैरह किंगडम वगैरह आई थी उसमें हम सबसे पहले देखेंगे तो इसमें हम सबसे पहले देखते हैं द चेरास को। ये स्प्रेड किया था जो आज का यानी प्रेजेंट डे का Kerala and parts of Tamil Nadu का है और इसका कैपिटल जो जो है वो है कारार वंजी। और इसके ग्रेटेस्ट रूलर को अगर हम देखें तो वो थे सेन कुट्टवम, है ना। और Kurath was important trade route जो कनेक्टेड था मालाबार कोस्ट से। और ये लोग जो ट्रेड करते थे वो मोस्टली एक्सचेंज होता था गुड्स का, या तो वो बार्टर के थ्रू हो या तो वो कॉइन के थ्रू हो। नेक्स्ट आता है इसमें चोलाज, है ना। तो इसमें जो नेक्स्ट है वो है चोलाज। तो चोलाज जो किंगडम था वो तंजावर रीजन से था और तंजावर रीजन से जो था और ये जो है वो तमिलनाडु में है। इसके मेनली दो कैपिटल थे जिसमें उरियार जो है इसका मेन कैपिटल था और Karikala was greatest Cholas ruler, है ना। नेक्स्ट आता है <clears throat> द पांड्याज।
तो इसमें हम देखेंगे मदुरई, रामनाथपुरम और Tirunelveli in Tamil Nadu ruled by Pandyas. और इसमें मदुरई इनके कैपिटल थे और इनका जो एम्बलम था वो था फ़िश, है ना। नेदु चे Nedunchezhiyan was the greatest Pandyas ruler और ये वेल्दली बहुत ज़्यादा स्ट्रांग थे। नेक्स्ट हम देखते हैं द सतवाहनाज। तो अगर हम सतवाहनाज की बात करते हैं तो this dynasty ruled in area which are known which are known Maharashtra, Karnataka and Andhra Pradesh, है ना। और इसमें सतमानाज जो थे वो इसके बहुत ज़्यादा ग्रेटेस्ट रूलर थे। और इस समय में जो वीमेंस एंजॉयड वीमेंस जो थी एक बहुत ही इम्पोर्टेंट रोल को प्ले करती थी एडमिनिस्ट्रेशन के मामले में, है ना। और <clears throat> वीमेंस को बहुत ज़्यादा हक भी दिया दिया गया था। और इस समय में मेनी रॉक कट टेम्पल्स का निर्माण किया गया था। और इसमें Amaravati is famous for its Buddhist sculpture, है ना। तो नेक्स्ट अगर हम रिलीजियंस की बात करते हैं तो स्प्रेड ऑफ रिलीजियंस की बात अगर हम करें तो इस समय में बुद्धिस्ट बुद्धिज़्म जो धर्म था वो ज़्यादा फ्लोरिश्ड हुआ था। और ये साउथ ईस्टर्न एशिया से लेकर Sri Lanka, Thailand, Myanmar and Indonesia तक हुआ था। इसके अलावा भक्ति का भी कॉन्सेप्ट इमर्ज हुआ था, है ना, जिसमें भगवान शिव और विष्णु की पूज को पूजा गया था। और हिंदुइज्म की शुरुआत हुई थी जिसमें डिवोशन ऑफ शिवा जो था वो डिवोशन ऑफ शिवा जो था जिसे शिविज्म कहा गया था, और devotion of devotion to Vishnu था जिसे वैष्णव वैष्णविज्म कहा गया था। साउथ में लॉर्ड शिवा को पूजने वाले को नायानार नार्स कहा जाता था और लॉर्ड विष्णु को पूजने वाले को अलवार्स कहा जाता था। And they were also known as Shaivas and Vaishnavas. तो I hope कि यहाँ तक आपको ये chapter अच्छे से समझ में आया होगा। इसको ध्यान से समझिएगा, पढ़िएगा। और यहाँ पर हमारा सिलेबस History का भी कंप्लीट हो गया है पीटी टू का। तो हम लोग पीटी टू के सिलेबस में History, Civics, Geography के सिलेबस को कंप्लीट कर चुके हैं। तो इससे रिलेटेड आपको क्वेश्चन आंसर भेज दिया जाएगा, अच्छे से पढ़िएगा। Take care.